Hey, welcome to Success Mantra Education. दोस्तों कैसे हो आप सभी? तो हाल ही में आपने न्यूज सुनी होगी कि यूनाइटेड अरब अमीरात ने अपना पहला मंगल ग्रह मिशन लॉन्च किया है और यदि ये मिशन सक्सेसफुल होता है तो ऐसा करने वाला वो दुनिया में पहला ऐसा इस्लामिक देश बन जाएगा। और इस मिशन का नाम है दोस्तों होप। क्या इस मिशन की खास बात है, क्या इस मिशन का उद्देश्य है और ये ऐसा क्या इस मिशन में खास है जो उसको अन्य मंगल ग्रह मिशन से अलग बनाता है, कब इसकी शुरुआत हुई थी, वो सारा इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। बने रहिए मेरे साथ। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यूनाइटेड अरब अमीरात ने इस मिशन की घोषणा वर्ष 2014 में ही कर दी थी। वर्ष 2014 में जब यूनाइटेड अरब अमीरात का फाउंडेशन फंक्शन चल रहा था तो उस समय यूनाइटेड अरब अमीरात के प्राइम मिनिस्टर थे जिनका नाम था शेख मोहम्मद बिन राशिद। इन्होंने इस मिशन की घोषणा कर दी थी। अब जब से इस मिशन की घोषणा हुई थी तब से ही जो है यूनाइटेड अरब अमीरात की स्पेस एजेंसियां इसको सफल बनाने में जुट गई थी। इस मिशन को पूरा करने के लिए उनको चाहिए था एक ऑर्बिटर, ठीक है, आप उसको सैटेलाइट भी बोल सकते हो। तो सैटेलाइट, आप सैटेलाइट लेके चलिए, आपको क्लियरली समझ में आएगा। तो सैटेलाइट बनाने के लिए इन्होंने किसकी मदद ली? सबसे पहले तो इनको एक सैटेलाइट बनाना था, तो सैटेलाइट बनाने के लिए इन्होंने University of Colorado, Arizona State University, University of California तथा जितनी यूनाइटेड अरब अमीरात की स्पेस एजेंसी हैं सभी ने साथ मिलकर काम किया और एक सैटेलाइट का निर्माण किया। उस सैटेलाइट की क्या खास बातें हैं वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। अब हम बात करते हैं, ये जो मिशन है ये एक इंटरप्लेनेटरी मिशन है। इंटरप्लेनेटरी मिशन क्या होता है? जब दो ग्रहों के बीच में एक ग्रह से दूसरे ग्रह के ऊपर स्पेस फ्लाइट छोड़ी जाती है या इन दो ग्रहों के बीच की दूरी किसी स्पेस फ्लाइट के द्वारा तय की जाती है तो उसे हम इंटरप्लेनेटरी मिशन बोलते हैं। अब इस मिशन का उद्देश्य क्या है? ये इस मिशन का उद्देश्य ही है जो इसको और मंगल ग्रह मिशन है उनसे अलग बनाता है। देखिए, आप जानते हैं हमारी पृथ्वी है उसमें भी एटमॉस्फेयर है और हमारी पृथ्वी पर भी जो है सीजनल मौसम चेंज होते हैं। इस मौसम जो चेंज पृथ्वी पे होते हैं उसकी जानकारी तो हमें है, हमारे पास सैटेलाइट है, लेकिन जो मार्स के ऊपर सीजनल, सीजनल वेदर साइकिल है, ठीक है, चेंजेस होते हैं उसमें, मौसम मार्स के डिफरेंट रीजन में मौसम कैसे बदलता है उसकी जानकारी हमारे पास नहीं है। तो ये जानकारी कौन जुटाएगा हमारे लिए? ये जो ऑर्बिटर है, ये जो सैटेलाइट है, इन्होंने तैयार किया है यूनाइटेड अरब अमीरात की स्पेस एजेंसियों ने, ये काम करेगा। ये इस मंगल ग्रह का यही उद्देश्य है। इसके अलावा मंगल ग्रह के ऊपर जो भी डस्ट स्टॉर्म्स आते हैं, इसके अलावा जो डिफरेंट रीजन में जो इसका वेदर चेंजेस होता है, वेरी करता है, उसकी जानकारी जुटाएगा ये मार्स मिशन। इसके अलावा जो मार्स, जो मंगल ग्रह है वो अपने एटमॉस्फेयर से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन धीरे धीरे छोड़ रहा है, ऐसा वो क्यों कर रहा है, उसके पीछे क्या राजन है, इस, क्या कारण है उसके पीछे, उसकी सारी जानकारियां कौन जुटाएगा? ये मार्स मिशन जुटाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं इसके लॉन्च की, तो इसको लॉन्च कर दिया गया है जुलाई 19 को। कहाँ से इसको लॉन्च किया गया है दोस्तों? इसको लॉन्च किया गया है जापान के स्पेस रिसर्च सेंटर है एक, जिसका नाम है तनेगाशिमा। सो तनेगाशिमा से इसको लॉन्च कर दिया गया है। यहाँ पे आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि मार्स जो मिशन, Mars Mission जितने भी होते हैं लगभग लगभग जुलाई अगस्त के महीने में ही जो है लॉन्च किए जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? देखिए दोस्तों, 26 महीनों में एक ऐसा समय आता है जब जो पृथ्वी और मंगल ग्रह होते हैं वो एक लाइन में होते हैं और इनके बीच की दूरी जो होती है वो कम होती है। ठीक है, तो इसी पीरियड का फायदा उठाने के लिए जो दुनिया के विभिन्न प्रकार की हमारी स्पेस एजेंसियां हैं वो अपने मंगल ग्रह मिशन को लॉन्च करती हैं और ऐसा ही यूनाइटेड अरब अमीरात ने किया है। अब इसको कैसे प्लेस किया जाएगा मार्स ऑर्बिटर में वो समझ लीजिए। जैसे हमने आ, हमारे जो इंडिया का मोम मिशन था उसके बारे में मैंने आपको बताया था तब कि क्या होता है, अर्थ के ऑर्बिटर में सबसे पहले जो है इस सैटेलाइट को लाया जाएगा, इस ऑर्बिटर को लाया जाएगा और अर्थ के ऑर्बिटर में इसको घुमाया जाएगा, घुमाया जाएगा, इसको मोमेंटम प्रोवाइड किया जाएगा और एक समय के बाद जब हाई मोमेंटम हो जाएगा तो इसको जो है मंगल ग्रह के ऑर्बिट की तरफ, मंगल ग्रह की तरफ इसको छोड़ दिया जाएगा। तो आप जानते हैं स्पेस में कोई चीज़ जब एक लाइन से मूव करती है तो स्पेस में तो क्या है, नील है, कोई एटमॉस्फेयर कुछ नहीं है, तो कोई भी एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं होता उस ऑब्जेक्ट के ऊपर जिसकी वजह से उसकी ट्रेजेक्टरी चेंज हो जाए, तो वो उसी डायरेक्शन में ही बढ़ता जाता है। तो ये प्रिंसिपल अपनाया जाता है और इसको भी ऐसे ही जो है इस ऑर्बिट में लाया जाएगा मार्स ऑर्बिटर में। अब इसको कुल जो समय लगेगा अर्थ के ऑर्बिट से मार्स के ऑर्बिट में पहुंचने के लिए वो है सेवन मंथ का, सात महीने इसको लगेंगे। अब यहाँ पे मैं आपको ऑर्बिटर के बारे में, सैटेलाइट के बारे में थोड़ी जानकारी दे देता हूँ। इसमें एंटीना लगा है 1.8 मीटर का, जो कि जानकारी जो कमांड सेंटर से इसको कनेक्ट करवाएगा। प्लस इसका जो वजन है दोस्तों वो है 1350 किलो। इसके बाद इसमें दो सोलर पैनल लगे हुए हैं जिनकी क्षमता 600 वॉट की है। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा, इसके द्वारा जो दूरी तय की जाएगी, सो अर्थ के ऑर्बिट से मार्स के ऑर्बिट तक इसके द्वारा जो दूरी तय की जाएगी वो होगी चार सौ तिरानवे पॉइंट पाँच मिलियन किलोमीटर और ये सारी दूरी ये सात महीनों में कवर अप कर लेगा। अब बात करते हैं, मैं आपको बता रहा था इसका जो नाम दिया गया है वो है होप। दरअसल इसका जो इस्लामिक नेम है वो है al-Amal. सो al-Amal या फिर होप आपसे मिशन आगे पूछ लिया जाए तो कौन से कंट्री से बिलोंग करता है, यूनाइटेड अरब अमीरात से। और कौन से ग्रह के लिए मिशन है, ये मंगल ग्रह के लिए है। और किसका उद्देश्य क्या है, उसके एटमॉस्फेयर को स्टडी करना है। अब हम बात कर लेते हैं कि सात महीने का इसको समय लगेगा तो ये फरवरी 2021 में मार्स के ऑर्बिट में पहुंच जाएगा। अब एक चीज और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको देना चाहूंगा, ये जो पूरा मिशन है दोस्तों, इस मिशन को बनाने का जो खर्चा और इसको लॉन्च करने का जो खर्चा आया है वो टोटल 200 मिलियन डॉलर का आया है। अब इस ऑर्बिटर में, इस सैटेलाइट में कुछ इंस्ट्रूमेंट लगे हैं जिसकी जानकारी आपको होनी चाहिए और ये इंस्ट्रूमेंट क्या काम करने वाले हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें एक इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोमीटर लगा है, एक अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोमीटर लगा है और एक कैमरा लगा है। अब जो इसका इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोमीटर है वो क्या काम करेगा, वो जो लोअर एटमॉस्फेयर है मार्स का, मंगल ग्रह का, उसमें जो टेम्परेचर स्ट्रक्चर होगा उसको मेजर करेगा, उसकी जानकारी हमारे तक पहुंचाएगा। इसके बाद इसमें हाई रेजोल्यूशन इमेजर लगा हुआ है, जो ओजोन लेवल है मार्स के ऊपर उसकी तस्वीरें खींच के हमें जो है भेजेगा, उसकी जानकारी हमें भेजेगा। इसके अलावा इसमें एक अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोमीटर लगा हुआ है जिसका काम क्या है, उसके मार्स के जो एटमॉस्फेयर है उसमें ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन लेवल के पता लगाना। और ये सारा काम ये जो सैटेलाइट करेगा, ये जो ऑर्बिटर करेगा, ये मार्स के सरफेस से तरतालीस हजार किलोमीटर ऊपर से करेगा। यानी कि ये मार्स के ऑर्बिटर में तो घूमेगा, लेकिन जो इसकी ऊंचाई होगी मार्स के सरफेस से वो तरतालीस हजार किलोमीटर की होगी। अब हम बात कर लेते हैं, जब ये मार्स के ऑर्बिट में पहुंच जाएगा, ये आपका मार्स प्लेनेट है, ये इसका ऑर्बिट है, तो इसको एक ऑर्बिट पूरा करने में पचपन दिन का समय लगेगा और इसकी जो स्पीड होगी वो होगी एक लाख इक्कीस हजार किलोमीटर प्रति घंटा। अब मैं बात करता हूं इसकी कनेक्टिविटी की, तो हफ्ते में यानी कि एक वीक में सिर्फ दो बार ही ये जो है धरती के कमांड सेंटर से, यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात में जो इसका कमांड सेंटर है वहां पे ये कनेक्शन बना पाएगा। और ये जो कनेक्शन होगा इसकी क्षमता छः से लेकर आठ घंटे तक होगी और हफ्ते में दो बार ये कनेक्शन बना पाएगा। अब मैं बात कर लेता हूँ वर्ष 2020 में दो और मंगल मिशन छोड़े जाने हैं, एक तो यूएसए के द्वारा है और एक है चाइना के द्वारा। यूएसए के मिशन की हम बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि यूएसए बहुत सारे मिशन भेज चुका है मंगल ग्रह के ऊपर। अब हम बात करते हैं चाइना के। चाइना भेजने जा रहा है ताइवान वन को। ताइवान वन जो मिशन है चाइना का, वो यूनाइटेड अरब अमीरात का जो मार्स मिशन है उससे थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा अलग है, क्योंकि जो यूएई का मार्स मिशन है, ठीक है, वो सिर्फ जो है उसका सैटेलाइट है, उसका सैटेलाइट सिर्फ ऑर्बिट में घूमेगा। लेकिन जो तियान वन है उसमें एक रोवर भी साथ भेजा जा रहा है। रोवर का क्या काम होता है, ये रोवर जो है मार्स के सरफेस पे लैंड करवाया जाएगा और सरफेस से रिलेटेड जो जानकारी है वो हमारे पास आएगी। तो ये थोड़ा पेचीदा और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड आप इसको मिशन कह सकते हो, चाइना का जो मार्स मिशन है। लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, अभी तक चार कंट्रियां जो हैं ये कारनामा कर पाई हैं, Mars Mission को सक्सेसफुल बना पाई हैं। अब देखते हैं चाइना और या फिर आपका यूएई, कौन सा पांचवा कंट्री बनता है दुनिया का जो Mars Mission में सक्सेसफुल होगा। चाइना इससे पहले एक अटेम्प्ट कर चुका है, लेकिन वो अटेम्प्ट उसका विफल रहा था। तो देखते हैं ये बाजी कौन मारता है। और यहाँ पर आखिरी बार एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो टोटल इसका ऑर्बिटर पीरियड होगा वो छह सौ सतासी डे का होगा, यानी कि जो आपका होप मिशन है उसकी जो टाइम पीरियड है वो छह सौ सतासी दिनों का है। तो कैसी आपको ये जानकारी लगी इस वीडियो में मेरे को जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करके जाइएगा, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।